हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आपका बायोटेक के इस यूट्यूब चैनल पर। आप सभी ने चैप्टर 3 मानवजनन पूरी तरीके से पढ़ लिया। मानवजनन में एक टॉपिक जो कि है जुड़वा बच्चे यानी twins, इसके बारे में रह गया था। हालांकि इसके बारे में आपके NCERT में उल्लेख नहीं है, लेकिन एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है, इसलिए जुड़वा बच्चों के बारे में भी पूरी जानकारी आप प्राप्त कर लें। तो टॉपिक है आपका जुड़वा बच्चे। मानवजनन का ये चैप्टर था, मानवजनन भाग 17 चैप्टर 3। पढ़ने वाले क्या हैं हम? जुड़वा बच्चे। जुड़वा बच्चे जिन्हें हम यमज भी कहते हैं, इंग्लिश में इसे twins कहा जाता है। judwa bachhe क्या होता है? आप सभी ने जानते होंगे कि judwa bachhe क्या होते हैं। एक साथ दो बच्चों का जन्म होना, वे दोनों बच्चे judwa bachhe कहलाते हैं। judwa bachhe को हम यमज भी कहते हैं, क्योंकि एग्जाम में यमज शब्द का प्रयोग ज़्यादातर किया जाता है, इसलिए यमज का प्रयोग आप ध्यान दीजिएगा। judwa bachhe आपने जाना कि क्या होता है। judwa bachhe एक साथ दो बच्चों का जन्म होना, वे दोनों बच्चे judwa bachhe कहलाते हैं। judwa bachhe को तीन प्रकार में बांटा जा सकता है। कौन कौन से? पहला, एक युग्मनजी या समरूप यमज, इंग्लिश में इसे कहते हैं मोनोजाइगोटिक और identical twins, identical twins. दूसरा, द्वियुग्मनजी या भ्रांति यमज, इसे इंग्लिश में कहा जाता है डाइजाइगोटिक और fraternal twins.
तीसरा स्यामी यमज। तीसरा क्या है? स्यामी यमज यानी साइमेज twins, साइमेज twins. ये तो आपने जाना कि जुड़वा बच्चे तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? पहला एक युग्मनजी या समरूप यमज, दूसरा द्वियुग्मनजी या भ्रांति यमज, तीसरा स्यामी यमज। नाम याद कीजिए कि कौन कौन से जुड़वा बच्चे होते हैं। जुड़वा बच्चे तीन तरह के होते हैं, मोनोजाइगोटिक या identical twins यानी एक युग्मनजी या समरूप यमज, डाइजाइगोटिक या fraternal twins दो युग्मनजी या भ्रांति यमज, और तीसरा साइमीज twins या सैमी यमज। तो हम सबसे पहले मादा जनन तंत्र का चित्र बना लेते हैं समझाने के लिए। ये तो आप सभी जानते हैं कि ये किस चीज़ का चित्र है, मादा जनन तंत्र का। मादा जनन तंत्र का ये चित्र है। स्त्रियों में प्रत्येक मासिक चक्र के दौरान एक अंडाणु का उत्सर्जन होता है। ये क्या है? अंडाशय, जिनसे 28 या 29 दिन पर एक अंडाणु का उत्सर्जन होता है। अंडाणु जब अंडाशय से निकलता है, ये क्या है? अंडाणु। अंडाणु जब अंडाशय से निकलता है तो सबसे पहले झालर द्वारा पकड़ा जाता है और आगे ढकलते हुए कहाँ पहुंचता है? एम्पुलरी स्थमक जंक्शन पर। क्या है? अंडाणु। जब अंडाणु अंडाशय से निकलता है तो झालर द्वारा पकड़ा जाता है और झालर की सहायता से आगे गति करते हुए यह अंडाणु कहाँ पहुंचता है? फैलोपियन नलिका के एम्पुलरी स्थमक जंक्शन पर। और उसी समय अगर शुक्राणु प्रवेश करता है और गति करते हुए इस मादा युग्मक तक पहुंचता है तो क्या होता है, निषेचन की क्रिया संपन्न होती है। शुक्राणु और अंडाणु आपस में मिल जाते हैं और निषेचन होता है। निषेचन के दौरान क्या बनता है, युग्मनज बनता है। ये सभी बातें हम बता चुके हैं। क्या बनता है, युग्मनज बनता है। और युग्मनज क्या होता है, द्विगुणी संरचना होता है, यानी 2n। आपको पता है कि अंडाणु हो या शुक्राणु, ये है तो एक युग्मक, और युग्मक क्या होते हैं, अगुणित होते हैं, यानी हाफ सेट ऑफ क्रोमोसोम होता है, यानी इसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है। मनुष्यों में कुल कितने गुणसूत्र? मनुष्यों में 46 गुणसूत्र होते हैं। कितने गुणसूत्र? 46। इसमें से 44 दैहिक या कायिक कोशिका और 2 लिंग गुणसूत्र होते हैं। लिंग गुणसूत्र होते हैं। अब नर में बात करें, नर में लिंग गुणसूत्र क्या होता है? नर में लिंग गुणसूत्र XY होता है और इसमें गुणसूत्र की संख्या कितना होता है? 46। क्योंकि इस प्रकार नर में 44 गुणसूत्र दैहिक प्लस XY 2 गुणसूत्र लिंग गुणसूत्र होते हैं। उसी तरह मादा में कितने गुणसूत्र? 46 गुणसूत्र, जिनमें से 44 दैहिक प्लस XX 2 लिंग गुणसूत्र होते हैं। ये क्या है? ये क्या है? दोनों पेरेंट्स हैं, यानी जनक हैं। आपको पता है कि जब भी जनन कोशिका से युग्मक बनता है तो अर्धसूत्री विभाजन होता है, क्योंकि एक जनन कोशिका से कितने, एक जनन कोशिका से, ये क्या है? यह है जनन कोशिका, ये क्या है? जनन कोशिका है। एक जनन कोशिका से युग्मक बनते समय 4 युग्मकों का निर्माण होता है। कितने युग्मक? 4। तो जो मात्र गुणसूत्र में जो 44 है वो आधे हो जाएंगे। जब भी जनन कोशिका में युग्मक बनेगा तो मात्र गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाएगी। तो 44 से तो क्या हो जाएगा? 22 और 1x plus x, और इसका भी 22 प्लस y और फिर 22 प्लस x, 22 plus y। इस तरीके से एक जनन कोशिका से 4 अगुणित युग्मकों का निर्माण होता है। हालांकि ये सभी कब बनता है? जब अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय जब कंप्लीट होता है तो एक जनन कोशिका से 4 युग्मकों का निर्माण होता है। लेकिन जब प्रथम अर्धसूत्री विभाजन होता है तो एक जनन कोशिका से 2 युग्मकों का निर्माण होता है। हो सकता है आप 4 देखकर कंफ्यूज हो रहे हो, तो हम इसको 2 बना देते हैं।
तो हम क्या बना देते हैं, 22 प्लस एक्स और 22 प्लस वाई, इस तरीके से हुए। मादा में भी क्या होंगे, जब एक जनन कोशिका से युग्मक का निर्माण होगा तो जनन कोशिका का गुणसूत्र युग्मकों में आधी हो जाएगी। जैसे 44 है तो 22 और एक एक्स और 22 प्लस ये जो एक्स बचा है वो एक्स। ये क्या है, ये है युग्मक। क्या है, युग्मक है। और कौन सा युग्मक, शुक्राणु है, शुक्राणु। ये क्या है, अंडाणु। देखिए शुक्राणु क्या है, शुक्राणु भिन्न प्रकार के होते हैं, क्योंकि शुक्राणु देखिए एक एक्स है और एक वाई है, तो ये भिन्न है ना, यानी विषम युग्मकी होंगे। शुक्राणु क्या होते हैं, विषम युग्मकी होते हैं। और अंडाणु में देखिए एक्स और एक्स, यानी जो अंडाणु जो मादा युग्मक है वो सम युग्मकी है, क्योंकि इसमें समान गुणसूत्र हैं, इसमें कोई भिन्नता नहीं है। तो इस वजह से क्या है, शुक्राणु दो तरीके से हो गए। देखिए शुक्राणु दो तरीके से हो गए ना, कौन कौन से, एक एक्स प्रकार का एक वाई प्रकार का। तो होता क्या है, आपको पता है कि एक बार के वीर्यसेचन में कितने शुक्राणु इंटर करते हैं मादा जनन तंत्र में। तो एक बार के वीर्यसेचन में लगभग 20 से 30 करोड़, 20 से 30 करोड़ शुक्राणु प्रवेश करते हैं। कहाँ पर, मादा जनन तंत्र में। जब शुक्राणु प्रवेश करते हैं, बहुत से शुक्राणु प्रवेश करते हैं, और इन शुक्राणु को पता नहीं होता कि उनमें कौन सा गुणसूत्र है। हो सकता है इन शुक्राणु में यक्स प्रकार का गुणसूत्र हो, हो सकता है इन शुक्राणु में वाई प्रकार का गुणसूत्र हो, यक्स प्रकार का हो या वाई प्रकार का हो, या वाई प्रकार का हो या यक्स प्रकार का हो। हमें यह नहीं पता कि कौन सा शुक्राणु यक्स है, कौन सा शुक्राणु वाई है, और इन शुक्राणु में से कौन सा शुक्राणु इन मादा युग्मक तक पहुंचकर संलयित होगा। तो होता क्या है, ये क्या है, मान लीजिए ये है अंडाणु, ये क्या है, अंडाणु, अंडाणु है। जब शुक्राणु मान लीजिए यक्स शुक्राणु, ये अंडाणु क्या होता है, अंडाणु हमेशा यक्स प्रकार का होता है। अंडाणु क्योंकि हम बताए ना, अंडाणु में समान गुणसूत्र होती हैं, समान लिंग गुणसूत्र, तो यक्स प्रकार का अंडाणु हो गया। अब जब मान लीजिए यह एक्स शुक्राणु पहुंचता है, क्योंकि हमें यह नहीं पता कि कौन सा शुक्राणु मादा युग्मक के साथ संलयित होगा, यह तय कौन करता है, यह जो शिशु गर्भ में पल रहा होता है उसका लिंग क्या होता है, यह तय करता है। मान लीजिए यह शुक्राणु पहुंचता है इस यक्स अंडाणु के साथ, ये क्या है, शुक्राणु, यक्स शुक्राणु एक्स अंडाणु के पास पहुंचेगा तो क्या बनेगा युग्मनज? यक्स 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 एक्स प्रकार का युग्मनज बनाना। तो यह युग्मनज क्या होगा? यह युग्मनज होगा आपका मादा, क्योंकि मादा में कौन सा लिंग गुणसूत्र होता है? X x. उसी तरीके से मान लीजिए अगर वाई वाला शुक्राणु अगर एक्स अंडाणु के साथ फ्यूज किया तो क्या बनेगा? यह युग्मनज क्या बन जाएगा? यह युग्मनज बन जाएगा आपका यक्स वाई प्रकार का, यानी नर, यक्स वाई प्रकार का नर, क्योंकि यक्स और वाई किसमें पाया जा रहा है? नर में पाया जा रहा है। तो होता क्या है, जब अंडाणु और शुक्राणु आपस में फ्यूज कर लेते हैं तो क्या होता है, उस प्रक्रिया को बोलते हैं निषेचन। अंडाणु और शुक्राणु आपस में फ्यूज कर लिए, निषेचन की प्रक्रिया संपन्न है। और निषेचन के पश्चात क्या बनता है? द्विगुणित युग्मनज का निर्माण होता है। किसका? युग्मनज का निर्माण होता है, यानी 2n। और आपको यह भी पता है युग्मनज में क्या होता है, विदलन की प्रक्रिया संपन्न होती है। निषेचन के पश्चात युग्मनज में क्या होता है? विदलन की प्रक्रिया संपन्न होती है। किसका? विदलन का। विदलन, विदलन का मतलब समसूत्री विभाजन, समसूत्री विभाजन। हम ये सभी बातें आपको बता चुके हैं, ये आपको रिपीट कर रहे हैं समझाने के लिए। जब नर युग्मक मादा में मिल जाते हैं तो निषेचन की क्रिया संपन्न होती है। निषेचन के दौरान द्विगुणित युग्मनज निर्माण होता है। अब यह युग्मनज में क्या होता है? यह युग्मनज में विदलन की प्रक्रिया संपन्न होती है। विदलन की प्रक्रिया संपन्न होती है, यानी विदलन में जो युग्मनज है वह विदलन में एक कोशिका विभाजित होकर दो कोशिका बनाती है, लेकिन इनमें दोनों कोशिकाएं एक दूसरे से अलग नहीं हो पाती हैं। समान प्रक्रिया में क्या होता है? समान प्रक्रिया में जब युग्मनज बन जाता है तो युग्मनज में विदलन प्रक्रिया यानी समसूत्री विभाजन तो हुई, तो इनसे जो कोशिका विभाजन हुआ तो एक कोशिका से दो कोशिका बनी, दो कोशिका बनी, ये दोनों कोशिकाएं एक दूसरे से अलग नहीं हो पाती, दोनों कोशिकाएं अलग नहीं हो पाती। और 2 से 4, 4 से 8, ये 4 भी कोशिकाएं एक दूसरे से अलग नहीं होती, 4 से 8 बना लेती हैं, 8 16, 16 से 32, 32 से 64, 64 कोश की स्टेज को क्या कहा जाता है? ब्लास्टोसिस्ट। और यह ब्लास्टोसिस्ट गर्भाशय के अंतः स्तर में अंतरोपित हो जाता है, इसे बोलते हैं हम क्या? निषेचन। ठीक है, अंतरोपण या निषेचन बोलते हैं। और इस दौरान एक शिशु का निर्माण होता है और 9 मंथ डेवलप होने के बाद एक बेबी बर्थ होता है, यानी एक शिशु का जन्म होता है। तो ये तो प्रक्रिया समान हो गई, लेकिन एक युग्मनजी यमज में क्या होता है? एक युग्मनजी यमज में क्या होता है? हमने देखा कि एक युग्मनज में क्या होता है, समसूत्रीय विभाजन यानी विदलन की प्रक्रिया संपन्न होती है। और विदलन के दौरान क्या होता है, इसमें विभाजन की प्रक्रिया संपन्न होती है और विभाजन के द्वारा एक कोशिका से दो कोशिकाएं बनती हैं, लेकिन ये दोनों कोशिकाएं एक दूसरे से अलग नहीं होती। लेकिन एक युग्मनजी यमज में क्या होता है, एक युग्मनजी यमज में क्या होता है, देखिए एक युग्मनजी यमज में क्या होता है, जब युग्मनज बन जाता है और युग्मनज में विदलन यानी समसूत्री विभाजन होता है, तो जो दो कोशिकाएं बनती हैं ना, ये दोनों कोशिकाएं एक दूसरे से अलग हो जाती हैं, पूर्ण रूप से अलग हो जाती हैं। यानी जो युग्मनज में जब समसूत्री विभाजन होता है, विदलन की प्रक्रिया संपन्न होती है, तो इनसे जो कोशिकाएं बनती हैं ना, ऐसी इस तरीके से दो कोशिकाएं बनती हैं ना, ये तो समान अवस्था में है, लेकिन एक युग्मनजी यमज में क्या होता है, ये दोनों कोशिकाएं एक दूसरे से अलग हो जाती हैं, पूर्ण रूप से अलग हो जाती हैं। तो बताइए, दो युग्मनज बन गए ना, जब एक युग्मनज में विभाजन के दौरान क्या होते हैं, दोनों कोशिकाएं एक दूसरे से अलग हो गई, तो दो युग्मनज बन गए, दो युग्मनज बन गए, एक युग्मनज ए, एक युग्मनज ए। बताइए दो युग्मनज बन गए ना, तो बताइए दो युग्मनज बन गए। अब दो युग्मनज क्या होगा, आगे चलकर ब्लास्टोसिस्ट का निर्माण करेगा। अब यह ब्लास्टोसिस्ट गर्भाशय के दोनों तरफ इस तरीके से अंतरोपित हो जाएगा 64 कोशिकीय अवस्था के बाद, और दो भ्रूण बनाएगा, और दो भ्रूण बनाने के बाद 9 मंथ डेवलप करने के बाद दो शिशु का निर्माण होगा। तो इसे क्या कहते हैं, एक युग्मनजी, क्योंकि एक ही युग्मनज से बने हैं दो बच्चे, एक ही तो युग्मनज हैं, एक ही युग्मनज आगे चलकर विभाजित होकर दो भ्रूण बना रहे हैं। तो बताइए एक युग्मनज से दो भ्रूण बन गए और दो भ्रूण से दो शिशु का निर्माण होगा, तो बताइए इसे क्या कहेंगे, एक युग्मनजी यानी मोनोजाइगोटिक। इस प्रकार के जन्मे जुड़े बच्चे को एक युग्मनजी यमज कहते हैं। अब समरूप यमज, समरूप क्यों कहते हैं, आइए इसको समझते हैं। समरूप क्यों कहते हैं, आपको पता चल गया ना कि एक युग्मनजी क्यों कहते हैं, क्योंकि इनका विकास एक ही युग्मनज से हुआ है। जब युग्मनज में प्रथम विदलन के दौरान बनी दो ब्लास्टोमियर की कोशिका, इसे क्या बोलते हैं, 2 से 4, 4 से 8, इन कोशिका को क्या बोलते हैं, ब्लास्टोमियर की कोशिका। जब युग्मनज में प्रथम विदलन यानी जब समसूत्री विभाजन होता है तो उससे दो संतति कोशिकाएं बनती हैं, वो दोनों संतति कोशिकाएं एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से अलग हो जाती हैं और स्वतंत्र रूप से अलग होकर दो भ्रूण बनाती हैं और दो भ्रूण आगे चलकर इस साइड या इस साइड या इस साइड अंतरोपित हो जाती हैं और 9 मंथ के बाद दो बच्चों को जन्म देता है। इस प्रकार के बच्चे को एक युग्मनजी कहते हैं। अब समरूप क्यों कहते हैं, इसको देखते हैं। समरूप क्यों कहते हैं, आइए समझते हैं। देखिए हमने बताया ना कि बहुत से शुक्राणु प्रवेश करते हैं, हमें यह नहीं पता कि कौन सा शुक्राणु अंडाणु से फ्यूज करेगा। मान लीजिए ये एक्स प्रकार का है, ये वाई प्रकार का है, ये एक्स प्रकार का है, ये वाई प्रकार का है, ये एक्स प्रकार का है। मान लीजिए ये क्या है, अंडाणु हमेशा एक्स प्रकार का ही होगा, अंडाणु हमेशा एक्स प्रकार का होगा। मान लीजिए एक्स शुक्राणु अंडाणु एक्स से फ्यूज किया, अंडाणु एक्स से फ्यूज किया, ये क्या है, एक्स शुक्राणु, तो क्या बन जाएगा, युग्मनज क्या बन जाएगा, एक्स एक्स, यानी क्या बन जाएगा, मादा।
मादा। लेकिन वही वाई शुक्राणु इस यक्स अंडाणु से फ्यूज किया, वाई शुक्राणु अंडाणु से फ्यूज किया तो क्या बन जाएगा? युग्मनज क्या बन जाएगा? यक्स वाई, यानी नर, नर। तो बताइए ये जो नर बन गया, अब ये यक्स वाई बन गया, मान लीजिए शुक्राणु अंडाणु मिल गए और यक्स वाई बन गए, यक्स वाई बन गए। अब यक्स वाई में क्या होगा, यानी इस युग्मनज में क्या होगा, समसूत्री विभाजन होगा, यानी विदलन की प्रक्रिया होगी। अब इनसे जो दो कोशिकाएं बनेंगे ना, ये एक दूसरे से अलग हो जाएंगी, पूर्ण रूप से अलग हो जाएंगी। तो बताइए जो युग्मनज में गुणसूत्र हैं वो किस में चले गए? भ्रूण में चले गए। यक्स वाई, यक्स वाई, ये भी क्या होंगे? नर होंगे। ये दोनों क्या होंगे? नर होंगे, नर होंगे। युग्मनज भी नर, और इनसे जो दो कोशिकाएं बनी पूर्ण रूप से अलग हो गई, और जो दो भ्रूण बना रही ये भी नर, ये भी नर, क्योंकि इसमें जो गुणसूत्र हैं वो गुणसूत्र इसमें भी हैं, वो गुणसूत्र इसमें भी हैं। तो बताइए दो युग्मनज बन गए और दो युग्मनज आगे विभाजन के द्वारा दो भ्रूण बनाएंगे, और यह दो भ्रूण इस तरीके से अंतरोपित हो जाएंगे, अंतरोपित हो जाएंगे, यानी दोनों भ्रूण क्या बन जाएगा? नर बनेगा। क्या बन जाएगा? नर, क्योंकि इसमें लिंग गुणसूत्र क्या है? यक्स और वाई है, यक्स और वाई है। ये क्या है लिंग, इसमें गुणसूत्र क्या है? यक्स और वाई है। इसमें भी गुणसूत्र क्या है? यक्स और वाई है। आपको पता है कि गुणसूत्र किससे बने होते हैं? गुणसूत्र डीएनए से बने होते हैं। किससे बने होते हैं? डीएनए से बने होते हैं, डीएनए। और आपको ये भी पता है कि डीएनए क्या करता है? हमारे शरीर की संरचना को बनाने का काम करती है। जैसी डीएनए रहेगा वैसी संरचना का निर्माण होगा, क्योंकि डीएनए ही हमारे संरचना और जो भी बाह्य ढांचा या आनुवांशिक लक्षण जो भी होते हैं वो डीएनए ही डिसाइड करता है। तो बताइए जब इनका गुणसूत्र समान तो इनका भी गुणसूत्र समान, इनका भी गुणसूत्र समान, और इनका डीएनए समान तो इनका भी डीएनए समान, इनसे भी इनका भी डीएनए समान, तो दोनों का डीएनए जब समान है, दो भ्रूण में जो गुणसूत्र है वो उनका भी डीएनए समान, तो बताइए ये दोनों शिशु क्या होंगे? नर होंगे। दोनों शिशु क्या होंगे? नर। दोनों क्या होंगे? नर होंगे, दोनों नर। लेकिन अगर यक्स शुक्राणु इस अंडाणु से फ्यूज किया तब क्या होगा? यक्स शुक्राणु, मान लीजिए यह अंडाणु हमेशा किस प्रकार का होता है? यक्स प्रकार का, लेकिन यक्स शुक्राणु इस गति करते हुए अंडाणु के पास पहुंचा तो क्या बन जाएगा? ये शुक्राणु आया पहुंचा तो क्या बन जाएगा? यक्स, यानी यक्स अंडाणु का और यक्स शुक्राणु का, ये आपस में संलयित हो गए तो युग्मनज बन गया। तो युग्मनज क्या बन जाएगा? X X X X X X बन गया ना, यक्स एक्स बन जाएगा।
युग्मनज क्या हो जाएगा? एक्स एक्स, यानी क्या हो जाएगी? मादा। युग्मनज क्या हो जाएगा? मादा। अब इस युग्मनज में समसूत्री विभाजन होता है, यानी विदलन की प्रक्रिया संपन्न होती है। तो जब समसूत्री विभाजन होगा तो एक कोशिका से दो कोशिका बनती है और यह दोनों कोशिकाएं एक दूसरे से अलग हो जाती हैं। तो जब एक दूसरे से अलग हो गई तो एक्स एक्स गुणसूत्र है तो इसमें भी एक्स एक्स गुणसूत्र जाएगा और इसमें भी एक्स एक्स गुणसूत्र जाएगा। तो बताइए एक्स एक्स लिंग गुणसूत्र कौन सा होता है? मादा का होता है। कौन सा होता है? मादा का होता है, मादा का होता है। तो बताइए इसमें भी दो भ्रूण बन गए और दोनों भ्रूण इस गर्भाशय के अंतःस्तर में अंतरोपित होंगे। तो इसमें भी ये देखिए मादा बन गए, मादा, ठीक है, मादा बन गए एक्स एक्स। तो बताइए जब इनका गुणसूत्र समान, इनका भी गुणसूत्र समान, इनका डीएनए समान, तो इनका डीएनए समान, तो बताइए दोनों बच्चों का जो अनुवांशिक लक्षण होगा वो समान होगा। यानी जो दोनों बच्चे होंगे भ्रूण में वो दोनों क्या होंगे? मादा होंगे। दोनों क्या होंगे? मादा होंगे, मादा होंगे। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं समरूप, क्योंकि क्या है दोनों बच्चों क्या है? समान है। समरूप मानी आइडेंटिकल, आइडेंटिकल का मतलब होता है एकदम सेम, यानी जो दोनों बच्चे पैदा होंगे वो अनुवांशिक रूप से भी समान होंगे, देखने में भी समान होंगे, उनकी आकृति, बाह्य आकृति, संरचना एक दूसरे से बिल्कुल समान होगा और उनका डीएनए भी समान होगा। तो बताइए इसलिए समरूप क्यों बोलते हैं समरूप? क्योंकि इनका डीएनए समान है। जब डीएनए समान है तो इनका लक्षण भी समान होगा, बाह्य आकृति, संरचना देखने में एकदम बिल्कुल समान होंगे। तो इस प्रकार के बच्चों क्या बोलते हैं? समरूप यमज, क्योंकि इनका एक ही युग्मनज से विकास हुआ है, एक ही युग्मनज से बने दो बच्चे हैं और दोनों बच्चे क्या होंगे? या तो दोनों नर होंगे या तो दोनों मादा, दोनों में से कोई एक नर या कोई एक मादा कभी भी नहीं हो सकते। एक युग्मनजी यमज में, एक युग्मनजी यमज में एक कंडीशन होता है कि इसमें जो दोनों बच्चे पैदा होंगे वो दोनों नर या दोनों मादा या इनमें से कोई एक नर या मादा कभी भी नहीं होंगे। ये समझिएगा, दोनों नर या तो दोनों मादा, ये किसमें होंगे? एक युग्मनजी यमज में। समझ में आया? एक युग्मनजी यमज किसे कहते हैं? एक युग्मनजी नाम से पता चला है, मोनो, मोनो का मतलब क्या होता है? एक, जाइगोट का मतलब होता है युग्मनज, यानी एक युग्मनज, यानी एक ही युग्मनज से बने हैं दो भ्रूण, और वो दोनों भ्रूण गर्भाशय के अंतःस्तर में अंतरोपित हो जाते हैं और 9 माह तक यह विकास करके नया शिशु का जन्म देते हैं। तो इस प्रकार के बच्चे को एक युग्मनज कहते हैं। लेकिन समरूप क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो युग्मनज बने हैं, जो शुक्राणु अंडाणु से फ्यूज किए, क्योंकि एक ही शुक्राणु एक ही अंडाणु से फ्यूज किया है और उनसे जो युग्मनज बनेगा या तो यक्स प्रकार का युग्मनज बनेगा या तो वाई प्रकार का। अगर यक्स प्रकार का बनेगा तो उसको मादा बोलेंगे, अगर वाई प्रकार का बनेगा तो उसको नर बोलेंगे। और जब यक्स प्रकार का, मान लीजिए यक्स प्रकार का बना तो क्या हो जाएगा वो मादा, लेकिन अगर वाई प्रकार का शुक्राणु अंडाणु से फ्यूज किया तो क्या बनेगा? नर। तो इस प्रकार दोनों बच्चे जो बनेंगे वो तो भ्रूण में दोनों नर या तो दोनों मादा, इसमें से कोई एक नर या मादा कभी भी नहीं बनेंगे। समझ में आया? एक युग्मनजी यमज या समरूप यमज क्या होता है? चलिए अब देखिए कंडीशन क्या होता है। अब देखिए क्या होता है, हमने बताया ना कि युग्मनज में प्रथम विदलन यानी सब पहला बार समसूत्री विभाजन होता है तो क्या होता है, इसमें जो युग्मनज बनता है यह युग्मनज में जो समसूत्री विभाजन होता है यह समसूत्री विभाजन के द्वारा एक से दो कोशिकाएं बनाती हैं, लेकिन ये दोनों कोशिकाएं क्या होती हैं, एक दूसरे से अलग हो पाती हैं। हमने बताया कि जब मादा युग्मक और ये क्या है नर युग्मक, ये आपस में क्या किए, फ्यूज किए और निषेचन की क्रिया संपन्न हुई और इससे बन गया द्विगुणित युग्मनज। क्या बन गया, द्विगुणित युग्मनज। और युग्मनज में क्या होता है, युग्मनज में समसूत्री यानी विदलन की प्रक्रिया संपन्न होती है। किसमें, विदलन की प्रक्रिया संपन्न होती है और विदलन में एक कोशिका से दो कोशिका बन गई और ये दोनों कोशिका एक दूसरे से अलग हो जाती हैं। किसमें, एक युग्मनजी यमज में। लेकिन अगर ये दोनों कोशिकाएं एक दूसरे से अलग ना होकर कहीं ना कहीं आपस में ऐसे जुड़ गए तब क्या होगा। देखिए मान लीजिए ये युग्मनज में जब समसूत्री विभाजन हुआ, विदलन की प्रक्रिया संपन्न हुई, तो इनसे जो दो कोशिकाएं बनी, दो संतति कोशिका, वो मान लीजिए ये इतना, ये इतना कहीं ना कहीं आपस में ऐसे जुड़ गई। तो बताइए ये आपस में जुड़ गई तो क्या होगा, आपस में जुड़ गए तो ये दो भ्रूण बनाएगा। क्या बनाएगा, आपस में जुड़ गए तो क्या होगा, इन जुड़ी अवस्था में दो भ्रूण बनेगा इस तरीके से। और यह आगे जो चलकर जो गर्भाशय के अंतःस्तर में अंतरोपित होगा वह कुछ इस तरीके से होगा कि वह इस प्रकार से अंतरोपित होगा, जो इससे नया शिशु बनेगा कि दोनों बच्चे आपस में एक दूसरे से जुड़े रहेंगे, क्योंकि इनका युग्मनज क्या हुआ है, समसूत्री विभाजन में कहीं ना कहीं जुड़े रह गए हैं। जब जुड़े रह गए हैं तो विभाजन के द्वारा आगे विभाजन करके दो भ्रूण बनाए और दो भ्रूण में जो शिशु बने वह दोनों शिशु आपस में एक दूसरे से जुड़े रह जाएंगे, क्योंकि इनसे जो क्या हुआ, युग्मनज आपस में जुड़े रह गए तो इनसे जो भ्रूण बनेगा, भ्रूण में जो शिशु भी बना है वो शिशु भी कहीं ना कहीं आपस में जुड़े रहेंगे। हो सकता है उनका सर आपस में जुड़ा हो, हो सकता है आपका इधर कंधे की तरफ से जुड़ा हो। तो इनका क्या देखिए, इनका पीठ के बल से आपस में जुड़ा हुआ है। तो क्या होगा, इसमें भी वही कंडीशन लागू हुआ जो इसमें लागू हुआ कि मान लीजिए जब यक्स शुक्राणु यक्स अंडाणु के साथ फ्यूज किया, यक्स अंडाणु यक्स शुक्राणु के साथ फ्यूज किया तो क्या बन जाएगा, यक्स यक्स, यक्स यक्स मतलब क्या बन जाएगा, ये मादा। तो ये जो दो कोशिकाएं बनी ये आपस में जुड़ी रह गई हैं, तो इनमें भी क्या होगा, यक्स यक्स, इनमें भी क्या होगा, यक्स यक्स, यानी दोनों क्या होंगे, ये भी मादा होंगे, दोनों मादा।
दोनों मादा। और इनसे भी जो बच्चे पैदा होंगे ये भी दोनों नर होंगे या दोनों मादा होंगे। इसमें से कोई एक नर या कोई एक मादा कभी भी नहीं होगा, क्योंकि इसमें जो युग्मनज है एक ही युग्मनज से दो भ्रूण बने हैं। जब ये ध्यान दीजिएगा, जब एक युग्मनज से दो भ्रूण बने तो दोनों नर या तो दोनों मादा होंगे, एक नर एक मादा कभी भी नहीं होगा। ये ध्यान दीजिएगा। समझ में आया? स्यामी यमज क्यों कहते हैं इसे, क्या बोलते हैं? स्यामी यमज। जब एक युग्मनज में प्रथम अर्धसूत्री विभाजन के दौरान बनी दो संतत कोशिकाएं एक दूसरे से पूर्व से अलग ना होकर कहीं ना कहीं आपस में जुड़ जाती हैं और दो भ्रूण बनाती हैं, और ये दोनों भ्रूण अंतरोपण के बाद 9 मंथ डेवलप करने के बाद दो शिशु का जन्म देती हैं और दो शिशु आपस में कहीं ना कहीं जुड़े रह जाते हैं। तो इस प्रकार के जुड़े बच्चों को क्या बोलते हैं? स्यामी यमज, क्योंकि इनका भी विकास एक ही युग्मनज से हुआ है और युग्मनज में विभाजन के दौरान ये दोनों कोशिकाएं अलग ना होकर कहीं जुड़ गई, इसलिए जब युग्मनज कहीं जुड़ गई तो जो भ्रूण बनेगा, भ्रूण में जो शिशु उत्पन्न होगा वो भी कहीं ना कहीं जुड़ा रहेगा। तो इस दौरान जो बच्चे पैदा होंगे वो जन्म के बाद और लाइफ टाइम के बाद आपस में जुड़े रहते हैं। कौन से बच्चे? स्यामी यमज। यानी स्यामी यमज और एक युग्मनजी यमज, इन दोनों में कंडीशन एक ही होता है, या तो दोनों नर या तो दोनों मादा। इसमें से कोई एक नर एक मादा कभी भी नहीं हो सकता। समझ में आया? अब आता है द्वियुग्मनजी, इसका कंडीशन ही दूसरी है। अब द्वियुग्मनजी में क्या होता है अब उसको समझते हैं। द्वियुग्मनजी यमज में क्या होता है, देखिए द्वियुग्मनजी यमज में क्या होता है। देखिए जितनी भी स्तनधारी हैं मनुष्य को छोड़कर निम्न स्तनधारी, उनमें मध्य चक्र होता है। मध्य चक्र बोले तो ऑस्ट्रस साइकिल, क्योंकि आपको पता है बंदर, कपी और मनुष्य, इनमें कौन सा चक्र होता है? मासिक चक्र यानी मेंस्ट्रुअल साइकिल। लेकिन निम्न जो स्तनधारी हैं जैसे गाय, भैंस, बकरी, भेड़, कुत्ते, इनमें जो चक्र हो कौन सा चक्र होता है? मध्य चक्र यानी ऑस्ट्रस साइकिल। समझते हैं कि मनुष्य कपि और बंदर में कौन सा चक्र होता है? मनुष्य, कपि, बंदर, ये किसमें? मादाओं में। मादा मनुष्य कपि बंदर में कौन सा चक्र होता है? मासिक चक्र, मासिक चक्र यानी मेंस्ट्रुअल साइकिल, मेंस्ट्रुअल साइकिल। लेकिन जो निम्न स्तनधारी हैं जैसे गाय, भैंस, बकरी, भेड़, कुत्ता, इनमें जो चक्र होता है वो कौन सा चक्र होता है? मद चक्र, मद चक्र यानी ओएस्ट्रस साइकिल। तो होता क्या है समान घटना में क्या होता है? देखिए समान घटना में क्या होता है, प्रत्येक मासिक चक्र के दौरान मादा मनुष्यों में एक अंडाशय से एक ही अंडाणु का उत्सर्जन होता है। मनुष्य मादाओं में क्या होता है, 28 या 29 दिन पर एक अंडाशय से एक ही अंडाणु रिलीज होता है, एक अंडाशय से एक ही अंडाणु रिलीज होता है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि एक अंडाशय से एक साथ दो अंडाणु भी निकल आते हैं, एक साथ अंडाशय से दो अंडाणु भी निकल आते हैं। तब क्या होगा? देखिए जब अंडाशय से दो अंडाणु निकल गए, दो अंडाणु, ये क्या है, दो अंडाणु निकल गए हैं। कभी कभी मादा मनुष्यों में अंडाशय से दो अंडाणु जब निकल जाते हैं तो क्या होगा? शुक्राणु की संख्या में तो कमी नहीं है, क्योंकि शुक्राणु लगभग 20 करोड़ से अधिक ही आते हैं, बहुत से शुक्राणु आते हैं। अगर दो क्या चार क्या अगर करोड़ों अंडाणु निकले तो भी फ्यूज कर देंगे। मान लीजिए इस अंडाणु को नाम दे देते हैं ए और इस अंडाणु को नाम दे देते हैं बी। शुक्राणु का कुछ भी पता नहीं, हमने बताया ना कि शुक्राणु का कुछ भी पता नहीं है कि उनमें कौन सा गुणसूत्र है। हो सकता है इस शुक्राणु में यक्स प्रकार का गुणसूत्र हो, हो सकता है इस शुक्राणु में वाई प्रकार का गुणसूत्र हो, हो सकता है इस शुक्राणु में यक्स प्रकार का गुणसूत्र हो सकता है वाई प्रकार का गुणसूत्र हो सकता है यक्स प्रकार का, हो सकता है वाई प्रकार का। मतलब कुछ भी पता नहीं है शुक्राणु का कि इनमें कौन सा गुणसूत्र है। लेकिन कैसे पता चलता है कि कौन सा शुक्राणु कौन से अंडाणु के साथ फ्यूज करेगा? ये तो पता है कि आपको कि जो अंडाणु होते हैं ये यक्स प्रकार के होते हैं, अंडाणु जो होते हैं वह यक्स प्रकार के होते हैं, एकदम समान होते हैं। लेकिन शुक्राणु जो होते हैं भिन्न प्रकार के होते हैं, यानी यक्स प्रकार के और वाई प्रकार के। हमने बताया है कि शुक्राणु दो प्रकार के हो गए, एक यक्स प्रकार का, एक वाई प्रकार का। तो शुक्राणु को कुछ भी पता नहीं है कि कौन सा शुक्राणु यक्स है, कौन सा शुक्राणु वाई है। मान लीजिए अगर वाई शुक्राणु अगर यक्स अंडाणु के साथ फ्यूज किया, यानी ए अंडाणु के साथ फ्यूज किया, कौन सा शुक्राणु?
वाई शुक्राणु, तो जो युग्मनज बनेगा वो क्या बन जाएगा, यक्स वाई, यक्स वाई, यानी क्या बन जाएगा, नर। क्या बन जाएगा, नर। लेकिन अगर वही शुक्राणु अगर यक्स प्रकार का चला जाए, दूसरा शुक्राणु चला जाए यक्स प्रकार का और यक्स अंडाणु के साथ फ्यूज किया, क्योंकि दो अंडाणु निकले हैं, दोनों अंडाणु में से कोई भी शुक्राणु आकर फ्यूज कर सकता है, तो वह यक्स शुक्राणु यक्स अंडाणु के साथ फ्यूज किया, ये जो शुक्राणु आया वो क्या है, यक्स प्रकार का, तो यक्स यक्स क्या बन जाएगा, बन जाएगा आपका यक्स यक्स, यानी क्या बन जाएगा, मादा बन जाएगा। क्या बन जाएगा, मादा। तो बताइए जो युग्मनज में विभाजन हुआ, नर एवं मादा में मिल गए तो युग्मनज बन गया। अब क्या हुआ, ये देखिए, ये क्या बन गए, युग्मनज बन गए, युग्मनज, एक एक्स वाई प्रकार का और दूसरा एक्स एक्स प्रकार का, ठीक है। ए युग्मनज बना एक्स वाई, ए युग्मनज बना एक्स वाई और बी युग्मनज बना एक्स एक्स। ये क्या है आपका, मादा है, ये क्या है आपका, नर है। दो युग्मनज बन गए। अब यह दो युग्मनज क्या होंगे, दो कोशिका बनाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि युग्मनज बन जाता है तो उसमें विदलन की प्रक्रिया संपन्न होती है, यानी प्रथम अर्धसूत्री विभाजन की प्रक्रिया संपन्न होती है और एक कोशिका से दो कोशिका बनाती है। तो इनसे भी दो कोशिका और इनसे भी दो कोशिका, और इस तरीके से 2 से 4, 4 से 8, 8 से 16, 16 से 32, 32 से 64 कोशिका अवस्था, यानी जिसको बोलते हैं ब्लास्टोसिस्ट। अब ये ब्लास्टोसिस्ट गर्भाशय के इस स्तर पर आकर अंतरोपित होंगे तो क्या होगा, देखिए दोनों ओर अंतरोपित होंगे, क्योंकि दो भ्रूण बने हैं ना, अलग अलग भ्रूण बने हैं। तो एक बना है यक्स वाई, यानी यक्स वाई यानी ये क्या है, नर बनेंगे, और दूसरा बना है यक्स यक्स यानी मादा बनेंगे, यक्स यक्स यानी क्या बनेंगे, मादा। हो सकता है कि शुक्राणु जो है वो यक्स प्रकार का आया और इस यक्स अंडाणु के साथ फ्यूज किया और युग्मनज बना, और युग्मनज आगे चल के विभाजन करके जो भ्रूण बनाया वो भी यक्स प्रकार का हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, मादा हो जाएगा। तो ये भी क्या हो जाएगी, मादा हो जाएगी, मादा हो जाएगा। तो हमने देखा कि इसमें दोनों मादा हो जाएंगी। अगर दोनों नर होना है तो इसमें वाई शुक्राणु हो जाएगा, वाई शुक्राणु, और क्या किया, दो शुक्राणु गए, ये दोनों शुक्राणु यक्स अंडाणु, दोनों ए अंडाणु और बी अंडाणु से फ्यूज किया। मान लीजिए एक वाई शुक्राणु ए अंडाणु के साथ फ्यूज किया तो क्या बन जाएगा, नर। क्या बन जाएगा, नर। लेकिन अगर यह शुक्राणु बी अंडाणु के साथ फ्यूज किया तो भी क्या बन जाएगा, नर। तो दोनों जो शिशु पैदा होंगे वो क्या बनेंगे, नर पैदा होंगे। क्या बनेंगे, नर। क्या बनेंगे जाएंगे, नर।
नर। तो आपने क्या इसमें देखा कि इसमें जो द्वियुग्मजी यमज में क्या होता है कि इसमें जो दो युग्मज बनते हैं, दो युग्मज कब बनेंगे? जब दो अंडाणु उत्सर्जित होंगे। हालांकि जरूरी नहीं है कि दो अंडाणु उत्सर्जित हो तभी दो युग्मज बने, इनसे भी दो युग्मज बनता है लेकिन एक युग्मज से बनता है, इनसे भी दो युग्मज बनता है लेकिन एक युग्मज से बनता है। लेकिन द्वियुग्मजी यमज में क्या होता है, देखिए नाम से ही पता चल रहा है, द्वियुग्मजी यानी दो युग्मज, डाई, डाई का मतलब क्या होता है दो, जाइगोट का मतलब होता है जाइगोटिक यानी युग्मज। जब दो अंडाणु एक साथ मासिक चक्र के दौरान निकलते हैं तब दोनों अंडाणु का अगर निषेचन शुक्राणु के द्वारा होता है और शुक्राणु द्वारा होने पर ये दो भ्रूण बनाती हैं, तो इस प्रकार के जो बच्चे पैदा होंगे उसे बोलते हैं द्वियुग्मजी। अब भ्रांति यमज क्यों बोलते हैं? क्योंकि भ्रांति का मतलब क्या होता है, भ्रांति मतलब होता है भिन्न यानी डिफरेंट है। वो दोनों जो बच्चे पैदा होंगे वो देखने में एकदम अलग होंगे। दो जुड़े बच्चे पैदा होंगे, उन दोनों बच्चों में से एक कोई बच्चा दूसरे बच्चे से एकदम सेम नहीं दिखेगा, ना ही उनका डीएनए सेम होगा, ना ही उनका गुणसूत्र सेम होगा। क्योंकि इसमें बताया ना कि हमें जो एक्स प्रकार का शुक्राणु है हो सकता है ए अंडाणु के साथ फ्यूज किए, हो सकता है वाई प्रकार का जो शुक्राणु है वो बी अंडाणु के साथ फ्यूज किए। तो इसमें दोनों में से एक नर या मादा हो सकता है, हो सकता है ना, क्योंकि हमने बताया कि जो शुक्राणु निषेचित करते हैं अंडाणु से, हो सकता है शुक्राणु यस प्रकार का है तो अगर यस अंडाणु के साथ फ्यूज किया तो क्या बनेगा, मादा। हो सकता है अगर शुक्राणु वाई प्रकार का हो और बी अंडाणु साथ फ्यूज किया तो क्या बन जाएगा, नर। तो इसमें कंडीशन क्या है, इसमें जो डाइजाइगोटिक जो कंडीशन होता है, हो सकता है इसमें दोनों नर हो सकते हैं, दोनों नर हो सकता है, इसमें दोनों मादा हो सकते हैं, हो सकता है इसमें दोनों में से कोई एक नर या मादा हो सकते हैं। इस कंडीशन में क्या हो सकता है, द्वियुग्मजी यमज में क्या हो सकता है, हो सकता है इसमें दोनों जो बच्चे पैदा हो सकते हैं वो दोनों नर होंगे, या तो दोनों मादा हो सकते हैं, या तो दोनों में से कोई एक नर या एक मादा हो सकते हैं। और इनकी जो संरचना बनेगी यानी जो दोनों बच्चे पैदा होंगे वह देखने में भिन्न होंगे, इसलिए बोलते हैं इनको भ्रांति, क्योंकि इनका जो युग्मज है वो अलग अलग शुक्राणु के द्वारा फ्यूज हुआ है। समझ में आया इतना? तो आपने देखा कि एक युग्मजी यमज में क्या होता है, जब अंडाणु और शुक्राणु आपस में संलयित हो जाते हैं, निषेचन की क्रिया संपन्न होती है, तो निषेचन के दौरान क्या बनता है, द्विगुणित युग्मज बनता है। और युग्मज में क्या होता है, समसूत्री विभाजन, जिसे हम विदलन बोलते हैं। और समसूत्री विभाजन के दौरान दो ब्लास्टोमियर बनता है, 2 से 4, 4 से 8 ऐसे बनता है। तो दो ब्लास्टोमियर जो बन रहा है इनको हम क्या बोल रहे हैं, इनको बोल रहे हैं संतत कोशिका। एक युग्मज से समसूत्री विभाजन द्वारा दो संतत कोशिकाएं बनती हैं और दोनों संतत कोशिकाएं दो भ्रूण बनाती हैं और दो भ्रूण क्या करती हैं, आगे गर्भाशय के अंतःस्तर में अंतरोपित हो जाती है और 9 महीने के बाद ये दो बच्चों को जन्म देती हैं।
तो इस प्रकार के बच्चे को एक युग्मजी कहते हैं। और समरूप के बोलते हैं। समरूप में क्या होते हैं कि दोनों जो बच्चे पैदा होंगे वो दोनों बच्चे एक दूसरे से बिल्कुल समान होंगे। हो सकता है वो दोनों बच्चे लड़का हो पैदा हो, हो सकता है वो दोनों बच्चे लड़की पैदा हो, लेकिन जो दोनों बच्चे पैदा होंगे वो देखने में एकदम समान होंगे। उनकी आकार, आकृति, संरचना, यहाँ तक कि उनका डीएनए फिंगरप्रिंट भी उनका समान होगा। समझ गए। द्वियुग्मजी यमज में क्या होता है, कभी कभी मासिक चक्र के दौरान महिलाओं में अंडाशय से एक साथ दो अंडाणु निकल आते हैं। तो जब दो अंडाणु मासिक चक्र के दौरान निकल आते हैं तो शुक्राणु का जब उनका दो अंडाणुओं का संलयित हो जाता है तो दो युग्मज बन गए ना। हो सकता है यक्स शुक्राणु यक्स अंडाणु से मिलकर क्या बना लिया, मादा। हो सकता है वाई शुक्राणु यक्स अंडाणु के साथ मिलकर क्या बना लिया, नर बना लिया। तो हो सकता है एक नर एक मादा बन सकते हैं। हो सकती है दोनों शुक्राणु यक्स प्रकार के हैं और दोनों अंडाणु यक्स अंडाणु के साथ फ्यूज करके क्या बना लिया, दोनों मादा बना लिया। तो क्या हो सकता है, दोनों मादा हो सकते हैं। हो सकता है दोनों शुक्राणु वाई प्रकार के हैं और दोनों वाई प्रकार के शुक्राणु दोनों यक्स प्रकार के अंडाणु के साथ संलयित हो गए तो क्या बन जाएंगे, दोनों नर बनेंगे। तो इसमें कंडीशन में क्या होता है, दो युग्मज में दो युग्मज बनते हैं और दो युग्मज आगे चलकर दो भ्रूण बनाता है, और जो दोनों भ्रूण में जो बच्चे पैदा होते हैं 9 महीने के बाद, वो दोनों बच्चे हो सकता है दोनों लड़के होंगे या तो दोनों लड़की होंगे, या हो सकता है कि दोनों में से कोई एक लड़का या एक लड़की हो सकता है। और यह दोनों बच्चे क्या होंगे, एक दूसरे से भिन्न दिखेंगे। यानी दोनों बच्चे जुड़वा तो होते हैं, आपने देखा होगा कहीं आसपास ऐसे बच्चे को जो जुड़वा तो होते हैं लेकिन वो दिखने में एकदम समान है, तो एक युग्मजी यमज कहलाएंगे। लेकिन अगर वही जुड़वा बच्चे दिखने में अलग हैं, दो बच्चे जुड़े हैं और वो अलग दिख रहे हैं, आपस में उनकी जो शक्ल है हम शक्ल मिल नहीं रही है, डिफरेंट है, तो उस प्रकार के बच्चे को क्या कहा जाता है, द्वियुग्मजी या भ्रांति यमज, यानी भ्रांति यमज यानी भिन्न है, भिन्न है। अब स्यामी यमज में क्या होता है, स्यामी यमज में जब युग्मज बन जाता है, नर युग्मक मादा युग्मक संलयित होकर, तो युग्मज में जब प्रथम विदलन की प्रक्रिया संपन्न होती है तो प्रथम विदलन में क्या होती है, जो दोनों कोशिकाएं अलग होनी चाहिए वो दोनों कोशिकाएं अलग ना होकर कहीं ना कहीं ऐसे जुड़ गई, आपस में कहीं ना कहीं जुड़ गई। जब जुड़ जाती हैं तब वो जुड़कर ही आगे विभाजन होती है, जुड़कर ही आगे विभाजन होती होती है, कहाँ पर पहुँचती है, गर्भाशय गुहा में। गर्भाशय गुहा में जब 64 कोशीय अवस्था आती है, 64 कोशीय अवस्था के बाद जब क्या हो जाती है, गर्भाशय के अंतः स्तर में अंतरोपित हो जाती है, और जो दोनों शिशु जो पल रहे होते हैं वो दोनों शिशु आपस में जुड़े रहेंगे, क्योंकि युग्मज में विभाजन हुआ, जो कोशिकाएं बनी वो कोशिकाएं भी जुड़ी रही थी, इसलिए भ्रूण बना, भ्रूण में शिशु आपस में कहीं ना कहीं जुड़े रहेंगे। हो सकता है उनके सर के बल के द्वारा जुड़े रहेंगे, हो सकता है उनके कंधे के द्वारा जुड़े रहेंगे, हो सकता है आपका पीठ के बल जुड़े रहेंगे।
तो ये था आपका judwa bachhe, जो कि 3 प्रकार के judwa bachhe होते हैं। आपने अच्छे से समझा। अगर हमारे क्लासेस आपको पसंद आ रही हैं या कुछ समझ आ रहा है तो हमारे क्लासेस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो कैसा लगा। और कुछ डाउट है तो वो भी कमेंट कीजिए, मैं उन डाउट को जरूर क्लियर करूँगा। तो ये अध्याय यानी चैप्टर 3 मानवजनन पूरी तरीके से आपका कंप्लीट होता है। हाँ, एक और टॉपिक आपका छूट गया है कि आपके एनसीईआरटी में जो क्वेश्चन पूछा था, हम उसी क्वेश्चन के आधार पर ये बताया हूँ कि आपके एनसीईआरटी में जो क्वेश्चन पूछा गया है, पहले हम इसको इरेज कर देते हैं। आपके एनसीईआरटी में जो क्वेश्चन पूछा गया है वो ये कि क्या आप जानते हैं या क्या आप सोच सकते हैं कि एक कुत्ता है, वह कुत्ते के 6 बच्चे होते हैं, यानी कुत्ते ने 6 बच्चे को जन्म दिया, तो बताइए उस कुत्ते के अंडाशय से कितने अंडे मोचित हुए होंगे। हमने बताया ना कि जो निम्न स्तनधारी उनमें मध्य चक्र होता है, तो मध्य चक्र में यानी ओस्ट्रस साइकिल में प्रत्येक अंडाशय से कितने अंडे मोचित होंगे, कितने अंडाणु मोचित होंगे, लगभग 8। तो इसका आपका आंसर मिल गया होगा कि जो कुतिया होते हैं यानी कुतिया 6 बच्चे को जन्म देते हैं, तो कुतिया 6 बच्चे को कैसे जन्म देती हैं, क्योंकि जो उनमें ओस्ट्रस साइकिल होता है तो उनमें मध्य चक्र के दौरान प्रत्येक अंडाशय से या अंडाशय से 8 अंडाणु मोचित होते हैं। जब 8 अंडाणु मोचित होंगे तो जाहिर सी बात है शुक्राणु उन 8 अंडाणु से संलयित होंगे और युग्मनज बनेगा, युग्मनज से नया शिशु का निर्माण होगा, नए बच्चे को जन्म देंगे। तो इस बेसिस पे मैंने जुड़वा बच्चे के बारे में बताया कि आपके एनसीईआरटी में तो कुछ टॉपिक तो दिया नहीं रहता, लेकिन क्वेश्चन पूछ दिया होता है तो बताना पड़ता है ताकि उनके बारे में भी आप जानकारी प्राप्त कर लें। तो ये आपका इस चैप्टर पूरी तरीके से समाप्त होता है। आगे का जो भी चैप्टर आएगा वो जल्द ही आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तब तक जुड़े रहें बायो tekvision channel के साथ। धन्यवाद।